नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे निकला हुआ पेट अंदर करने के लिए 5 सिंपल नुश्के लोगों का पेट निकलना आज के समय में बहुत आम बात हो गई है जो लोग गंटें तक बैट कर काम करते हैं या किसी भी प्रकार की फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते हैं उन लोगों को पेट बाहर निकलने की अधिक परिशानी होती है इसलिए आज हम आपको निकला हुआ पेट अंदर करने के लिए 5 सिंपल नुश्के बताएंगे निकला हुआ पेट देखने में तो खराब लगता है उसी के साथ साथ करी प्रकार की बिमारियों का भी कारन होता है अधिक मोता पा बहुत सी बिमारियों को लेकर आता है इसलिए अपने शरीर को फिट रखना भहुत ही ज़रूरी है आप कुछ आसान तरीकों से अपने गर पर ही निकला हुआ पेट अंदर कर सकते हैं वीडियो में दी गई टिप्स को आप फॉलो करके अतिरित पेट की चर्वी को भी रहता सकते हैं आईए जानते हैं निकला हुआ पेट अंदर करने के सिंपल नुश्के थोड़ा थोड़ा खाये अगर आप एक ही बार में बरपेट खाना खाने में यकिन रखते हैं तो आपका पेट अंदर नहीं होगा इसके लिए आपको अपनी आदत बदलनी होगी अपने खाने को दो या तीन चोटे चोटे भावों में बाट ले और हर दो या तीन गंते में थोड़ा थोड़ा खाई, जिससे आप एक ही बार में अधिक खाने से बचेंगे, आपका एनरजी लेवल भी बना रहेगा और पेट का मोटा पा भी कम होगा अगला नुसका जानने से पहले वीडियो को लाइक कीजिए और चानल को सब्सक्राइब कीजिए अगला नुसका चबा कर खाए बाहर निकले पेट को अंदर करने के लिए आप जब भी खाना खाए इसे अच्छे से चबा चबा कर खाए चबाकर खाने से इसमें लार मिलती है और खाना आसानी से पचता है खाना सही से पचने से पेट के आसपास अत्रिक्त चरबी जमा नहीं होती है कुछ ही दिनों में निकले पेट को अंदर करने के लिए ये मददगार होता है तो हो सके उतना खाना चबाकर खाए हरी सबजिया खाए ताजी हरी सबजियों का सेवन कर पेट को अंदर किया जा सकता है हरी सबजियों में बरपूर मात्रा में विटामीन और मिनरल होते है जो शरीर के लिए भहूत ही फायदेमंद होते है इनमें पानी की मात्रा भी अधिक होती है साथ से सत्तर प्रतिशत पानी से बर्पूर यह सबजिया तेजी से वजन घटाती है और बेली फैट भी कम करती है खीरे को सलाद में सेवन करने से कुछी दिनों में आपकी मोटी तोंद अंदर हो जाएगी कोल ड्रिंग्स को कहे ना अगर आप सौप ड्रिंग्स या कोल ड्रिंग्स का बहुत सेवन करते हैं तो आपका पैट कभी अंदर नहीं होगा हाल ही में हुए एक शोद की माने तो इन ड्रिंग्स को अधिक पीने से मोटा पे का खत्रा बढ़ता है इनमें शुगर और कैलरी की मात्रा अधिक होती है ये दोनों पेट की चर्वी बढ़ाने के लिए चिम्मेदार माने जाते हैं जिसकी वजह से पेट बाहर निकलने लगता है खाने के बाद तुरंट नो सोय देर रात को खाना खाना और उसके तुरंट बाद सो जाना भी पेट निकलने का एक प्रमुप कारण है हमेशा सोने से दो गंटे पहले ही रात का बोजन कर ले बाहर निकले पेट को अंदर करने के लिए रात के खाने में कुछ हलका फुलका ही खाए अगर आप खाने के बाद 30 मिनिट का समय तहलने के लिए निकालेंगे तो यह सोने पर सुहारा होगा तो दोस्तों यही कुछ नुसके जो बाहर निकला हो पेट अंदर करने के लिए मददगार साबित होते हैं कि आपको यह वीडियो कैशा लगा आप कमेट में बता दिए वीडियो को लाइक कीजिए चानल को सब्सक्राइब कीजिए और उसे के साथ साथ बेल आइपन को भी प्रेस कीजिये और जाते-जाते याद रखिए burner 48 ही जीवन है जीवन ही leftover है